Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं अपने वीडियो में बताऊंगी कि किस तरह से बाजरे की रोटी बनाते हैं, क्योंकि अभी विंटर्स आ रही हैं तो बाजरे की रोटी बहुत ज़्यादा पसंद की जाती है। तो
तो आज हम बना रहे हैं बाजरे की रोटी, हम नहीं बना रहे हैं और हमारे घर आती हैं और जो हमारे हेल्पर हैं वही बना रही हैं। तो आप लोग भी सीख लो जिसको नहीं आता है बनाना। तो देखिए किस तरीके से उसको आटे को मला जाता है। जितना आप अच्छा मलेंगे उतना ही अच्छी आपकी बाजरे की रोटी तैयार होगी। तो गुजरात में तो बहुत ज़्यादा पसंद की जाती है, वैसे यूपी बिहार में भी खाई जाती है बहुत ज़्यादा। अच्छे से मसल दिया है और एकदम चिकना हो गया है आटा। और अब इसकी रोटी बनेगी, कैसे ठोक ठोक के बनाएंगी आपको दिखाती हूँ मैं।
आटे को जितना अच्छा मलेंगे उतनी ही अच्छी हमारी बाजरे की रोटी बनती है। तो उसके बाद यहाँ पे देखिए पानी लगा लेंगे साइड साइड से और इस तरह से हाथों की हेल्प से थोड़ा बड़ा कर लेंगे धीरे धीरे। और जितना अच्छे से इसको बड़ा कर लेंगे उतनी ही आसानी होगी इसको आगे बड़ा करने में। तो इस तरीके से बाजरे की रोटी बहुत ही आसान तरीके से आप बना सकते हैं। और ये देखिए कितने अच्छे तरीके से बन रही है। अब इसके तरफ पानी लगा लेंगे और जो पानी के हाथ की जो बनती है ना बाजरे की रोटी, वो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है और मीठी मीठी लगती है। तो इसके ठोकने का तरीका देख सकते हैं आप कि ये जो हमारी हथेलियाँ होती हैं उन दोनों हथेलियों के बीच में रख के इसको ठोका जाता है। तो मैंने ऐसी बात चल रही थी, मुझे बनानी थी, तो मैं बोली मैं तो बहुत बड़ी बड़ी बनाती हूँ। तो मैंने कहा ठीक है आज आप बना के दिखा दो मुझे, तो मैं भी ऐसी बड़ी बड़ी बनाऊँगी। तो मैंने सोचा कि चलो आप सबके साथ भी शेयर कर देती हूँ वीडियो, ताकि आप सब में से कोई बनाना चाहे तो बना सकता है इस तरीके से। और यहाँ पे देखिए वो थोड़ा बहुत इधर फटा है तो उसको ठीक कर लेते हैं पानी की हेल्प से। उसके बाद ये रोटी बन चुकी है, अब इसको हम तवे पे डाल देंगे। तो यहाँ पे तवे पे डाल देते हैं। तो ये देखिए तवे पे पड़ गई। अब इसको लो टू मीडियम फ्लेम पे इसको सेकना है, बहुत हाई फ्लेम नहीं रखना है ना लो फ्लेम रखना है। फिर उसके बाद इसको पलट लेंगे और इस तरीके से बन जाएगी रोटी, तैयार हो जाएगी। आप चाहें तो इसको तवे के ऊपर सेक सकते हैं या आप चाहें तो गैस के ऊपर भी सेक सकते हैं, दोनों तरीके से सेका जा सकता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, इसको मैं गैस के ऊपर सेकूंगी और ये बहुत अच्छे तरीके से सिक जाएगी और एकदम फूल भी जाती है और बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। इसको घी गुड़ के साथ भी खा सकते हैं, उसके साथ भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो आज मैंने बनाया था कढ़ी और मैंने बनाई थी आलू मटर की सब्ज़ी और हरे लहसुन धनिया की चटनी के साथ बाजरे की रोटी। तो मज़ा आ गया। आप भी इसी तरह से बना सकते हैं। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you.